नमस्कार दोस्तों, भगवान आपसे एक भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। हथेली में आपके दो से तीन योग व रेखाएं ऐसी हैं जो आपके जीवन को पूर्ण रूप से सकारात्मक और नकारात्मक रूपांतरित कर रही है। उसके बारे में विस्तार से अभी बात किया जाएगा, लेकिन सर्वप्रथम फिंगर के एनालिसिस से हम आपका रीडिंग शुरू करेंगे। तो देख सकेंगे कि फिंगर की लेंथ आपके palm के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट देता है। इस कंडीशन में बहुत चुस्ती, स्फूर्ति और उत्साहित होकर काम करने की आदत को ये बढ़ावा देता है। शॉर्ट फिंगर के ऊपर जब आड़ी रेखाएं ज़्यादा देखने को मिलती है तो रिश्तों में अनबन, मतभेद, दूरियां या शत्रुता योगों को ये ज़्यादा निर्मित करने लगता है, क्योंकि इस कंडीशन में खुद का नेचर भी थोड़ा सा एग्रेसिव देखने को मिलता है, जल्दी किसी भी चीज़ को सहन नहीं कर पाते हैं और तुरंत में जवाब देने, तुरंत में निर्णय या काम करने जैसी आदतों के कारण ये रिश्तों में दूरियां क्रिएट करवाता है। अब जैसे आपका जो नेचर है बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड और सपोर्टिव इमोशनल टाइप का भी है, लेकिन थोड़ी बहुत भी गलती किसी से हो गई, अन्याय हो गया या कुछ गलती आपने पकड़ ली तो वो चीज़ आपसे बिल्कुल सहन नहीं होगी। इसीलिए इस कंडीशन में दोस्त यार भले ही जल्दी ना बने, लेकिन दुश्मनी या दूरियां रिश्तों में जल्दी बनती है। अब अच्छी बात यह होगी कि इन आड़ी रेखाओं के बावजूद भी आपकी हथेली में जो सहयोगी रेखाएं हैं, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे ये मंगल की रेखा, ये मंगल की रेखा बहुत मजबूत स्थिति में आपके हथेली में मौजूद हो रखी है, जिसके कारण कभी भी आपको लोगों की या दूसरों के साथ की कमी नहीं पड़ेगा। जो लोग जीवन में से जाएंगे उनके बजाय दूसरे लोग आकर के आपकी मदद करेंगे या जीवन को अच्छा करने में आपको ऊपर की तरफ लेकर के जाएंगे। लेकिन इस तरह की आड़ी रेखा होने के कारण खुद भी नेगेटिव थॉट आता है, स्ट्रेस वरीज को ये बढ़ाता है और कहीं ना कहीं प्रेशर भी देना शुरू करता है। आवेश में आकर काम करने से आपको बचना चाहिए, तुरंत निर्णय लेने या बात कहने जैसी चीज़ों से बच के रहना चाहिए। पेशेंस के साथ में अत्यधिक काम जब आप करेंगे तो आपके रिश्ते ही नहीं बल्कि हर तरह का काम बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिकली रन करने लगेगा, सुधरने लगेगा। हर तरह की इच्छा मनोकामना सरलता से आपकी सिद्ध होना शुरू होगी। अदरवाइज इस, इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा संघर्ष रिश्तों को लेकर के या खुद को लेकर के भी देखने को मिल सकता है, जैसे नकारात्मक सोच, ओवर थिंकिंग, फ्रस्ट्रेशन या चिड़चिड़ापन, इन सारी चीज़ों को ही बढ़ा सकता है। तो इस पर अगर अभी से आपने ध्यान दिया तो इसकी स्थिति में पूर्ण रूप से सुधार होगा, जिसके कारण रिश्ते, नाते, संबंध सब अच्छे होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा प्यार, दुलार, सहयोग और अपनापन हर जगह आपको महसूस हो सकेगा। जब भी पहली उंगली का झुकाव शनि की तरफ होता है तो ये व्यक्ति को धार्मिक आध्यात्मिक रुचि बहुत अच्छी देता है। दयालुता व्यक्तित्व में आती है, जिसके कारण दूसरों को माफ़ कर आगे बढ़ने की भी प्रवृत्ति ये देता है। और आपका जो गुस्सा है वो थोड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड वाला रहेगा, यानी तुरंत आया, तुरंत निकला, तुरंत ख़त्म हुआ, लेकिन उसका जो असर है वो कहीं ना कहीं लंबे समय तक रह सकता है। क्योंकि यहाँ पर जो फर्स्ट फिंगर है वो आपकी शॉर्ट होने के कारण आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को दिल पे लेकर के बैठने वालों में से नहीं है या लंबी पुरानी बातों को याद रखने वालों में से नहीं है। रात गई बात गई, जल्दी मूव ऑन, let go कर आगे बढ़ने की प्रवृत्ति इस तरह का फर्स्ट फिंगर देता है। डाउन टू अर्थ किस्म का नेचर देता है, तो बहुत ज़्यादा ईगो एटीट्यूड भी नहीं रहने वाला है।
और यहाँ पर आपका जो लिटिल फिंगर है उसकी लेंथ भी शॉर्ट होने के कारण थोड़ा सा हिचकिचाहट, शर्मिलापन अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय या स्ट्रेंजर से भी बातचीत करते समय देखने को मिलेगा। खासकर ये बचपन में स्टेज फियर देता है, लेकिन आपका जो मरकरी माउंट है वो डेवलप बहुत अच्छा हो रहा है, जिसके कारण ये कम्युनिकेशन स्किल्स और मार्केटिंग स्किल को मैनेज बहुत अच्छा करने लग रहे हैं। और यहाँ हम देखेंगे तो सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला में थोड़ी और अगर वृद्धि हो जाए तो इस कंडीशन में positivity, peacefulness, happiness, relationship management जैसी चीज़ों को ये बहुत अच्छा करने वाला है। फिंगर के बीच में गैप जो मेंटेन होते हैं ये अधिक खर्चीले स्वभाव को दर्शाता है, तो पैसों पर नियंत्रण थोड़ा कम देखने को मिलता है, क्योंकि तुरंत में जो भी चीज़ चाहिए तुरंत में चाहिए, परिणाम जो भी है तुरंत में चाहिए, इसलिए ये कॉम्बिनेशन इमीडिएटली किसी भी तरह के खर्च करने से व्यक्ति को पीछे नहीं करता है। आप जैसे जातक स्वतंत्र विचारों वाले होते हैं, फ्रीडम लवर होते हैं, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस में दब करके रहने वालों में से नहीं देखने को मिलते। थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग होने के कारण ये रिस्क टेकिंग नेचर देगा, तो कोई नया काम जीवन में शुरू करने से पीछे नहीं हटेंगे और जितना ज़्यादा जोखिम उठाएंगे या एक तरीके से कंफर्ट जोन के बाहर रहेंगे, उतना ज़्यादा ये सूर्य आपको नाम, सम्मान, बल, सफलता और वैभव के साथ में धन दे सकने में सक्षम रहेंगे। इसीलिए रिस्क लेना लाइफ में, कंफर्ट के बाहर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या माइनर चेंजेस करना आपके भाग्य को बढ़ाएगा। शनि की स्थिति आपके हथेली में बिल्कुल बढ़िया जा रही है, एकदम सीधे है, कहीं भी इसका झुकाव नहीं है। जितना अच्छा आपका वर्तमान हो सके आप करने की कोशिश करें, आपका भविष्य अपने आप बहुत ज़्यादा अच्छा होता जाएगा। वर्तमान पे अच्छा खासा फोकस यहाँ यह दर्शाता है और वर्तमान का तात्पर्य यह है कि जितना भी दायित्व जिम्मेदारी है, जो भी कुछ इच्छा है, वो सब पूर्ण वर्तमान से ही करना जब शुरू करेंगे तो भविष्य का नींव यह मजबूत करेगा। और यही कारण भी है कि आपके हथेली में जो भाग्य रेखा है ये दो रेखा में तब्दील होकर के आगे बढ़ गई है, जो अब जीवन में आपके धनार्जन के योग या समृद्धि के योग या इन्वेस्टमेंट्स करने के योग को बहुत ज़्यादा मजबूत करने वाला है। फिंगर के जो नोट्स हैं यहाँ पर वो तकरीबन डेवलप ठीक जा रहे हैं, तो स्पष्टवादिता यह व्यक्तित्व में लेकर के आता है। और फेलेंजेस की स्थिति हो गई या इंटरनल मार्क्स की स्थिति, वो डेवलप कुल मिलाकर के ठीक है। तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता जैसी चीज़ों को ये बढ़ावा देता है। शुक्र की कंडीशन अच्छी है तो लग्जरीज कंफर्ट बढ़ेगा। चंद्र की स्थिति अच्छी है, परंतु यहाँ पर जब आड़ी रेखाएं ज़्यादा होने लगती है तो ये मन को विचलित करती है। इसलिए जितना हो सके आप सकारात्मक सोच रखिए, अच्छी चीज़ें देखना, सुनना, बोलना या माहौल में रहना आपके भाग्य को, मन को, बुद्धि को बहुत ज़्यादा अच्छा करता चला जाएगा। मंगल का क्षेत्र विकसित अच्छा है तो कोई शत्रु लंबे समय तक आपके सामने टिक ना पाएगा। और बुध का क्षेत्र भी यहाँ पर आपका विकसित अच्छा है तो दूसरों को उनकी नकारात्मक बातें भी मुंह पे कहने जैसी आदत को ये बढ़ावा देता है। जैसे यहाँ सीधी खड़ी रेखा अच्छी खासी आने लग रही है और थोड़ा यहाँ पर सीधी रेखा आ जाए तो आप दूसरों को उनकी नकारात्मक बातें भी ऐसे कहेंगे कि उन्हें भी समझ में आ जाए और रिश्ते भी खराब ना हो। वैसे ही इस तरह की व्यापार की रेखा या बुध की रेखा व्यक्ति को समृद्धि देती है व्यापार में। कब मिलेगा, किस तौर तरीके से लाभ आपको आगे मिलने वाला है, ये पूरे हथेली विश्लेषण में बात किया जाएगा।
थंब का जो साइज़ है यहाँ हम देखेंगे तो वो शॉर्ट है, तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड एक्शन डिसीजंस लेना, समय और परिस्थिति के कारण या साथ में अपने निर्णय या योजनाओं में परिवर्तन करने जैसी आदत को बढ़ावा देता है। शॉर्ट थंब की अच्छी बात यह होती है कि पुरानी बातें भूल आगे बढ़ने की प्रवृत्ति ये व्यक्ति को अच्छी देता है, वर्तमान में बार बार लेकर के आता है भूतकाल से उठा करके। नकारात्मक बात यह होती है कि कोई भी काम कंसिस्टेंसी में नहीं कर पाते, क्योंकि बहुत जल्दी बोरियत हो जाती है, बहुत ज़्यादा रिजल्ट ओरिएंटेड हो जाते हैं। इसलिए आपको कंसिस्टेंसी हर तरह के काम में बरतना ज़रूरी है, तब जा कर के आपको प्रोमिनेंट या सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट हर विषय को लेकर के मिल सकेगा। यहाँ पर देखेंगे तो यव का चिन्ह डेवलप हो रहा है आपके हथेली में, थोड़ा और इसको समय लगेगा, लेकिन यह चिन्ह जैसे ही डेवलप होता है वैसे ही आपके लाइफ में मटेरियलिज्म और स्पिरिचुअलिटी दोनों चीज़ों को ही बढ़ाएगा। कई मरतबा पूर्वानुमान एकदम सही साबित होता है और खुद के स्तर पर लिए गए निर्णय से इस तरह का कॉम्बिनेशन ज़्यादा लाभ देता है। यही कारण है कि सेकंड फैलेंस जो लॉजिक का है वहाँ सीधी खड़ी रेखाएं अच्छी खासी मौजूद हो गई है, जो तर्क वितर्क ही बहुत अच्छा बनाता है। जब आप पिन पॉइंट वे में या डायरेक्टली लॉजिकल बात करने के लिए आते हैं तो अच्छे अच्छे की बोलती बंद करने की योग्यता इस तरीके का सेकंड फैलेंस थंब का दे देता है। इसके बाद में यहाँ पर थंब का जो जॉइंट पॉइंट है उधर मांसल कुल मिलाकर के ठीक ठाक है, तो ये थोड़ा सा अड़ियल किस्म की प्रवृत्ति या ज़िद्दी किस्म की प्रवृत्ति को दर्शाता है। अपनी ऊर्जाओं को थोड़ा आप अपने नियंत्रण में रखें। ऊर्जाओं को नियंत्रण में रखने का तात्पर्य कि किसी के मसले में नहीं जाना है, ज़बरदस्ती के मसले नहीं रखने हैं, बहसबाजी तमाम तरह के जहां ऊर्जा नाश हो सके वहां से दूर रहना है, ताकि ये जो थंब है ये निर्णय लेने की क्षमता होती है, व्यक्ति को खुद की बुद्धि विवेक ज्ञान होती है, योजनाएं होती हैं। ये जितना अच्छा रहेगा, जितना ये स्थिर रहेगा, उतना ज़्यादा जीवन शैली में सुखद परिणाम देगा, यानी ऊर्जाएं सही जगह लग सकेगी। पाम का जो स्ट्रक्चर है आपको वो प्योर रेक्टेंगुलर शेप में है, जो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत व्यक्ति से अच्छी करा देता है। और सबकॉन्शियस जोन आपके पाम में ज़्यादा डेवलप्ड है, तो ट्रैवलिंग से लाभ, प्रॉपर्टी या इन्वेस्टमेंट से लाभ या चुनौतियों से भी लाभ इस तरीके का मंगल देता है। और बुध यानी व्यापार अथवा लोगों से लाभ। तो यहाँ इन सभी चीज़ों से आपको बना के रखने की सख्त ज़रूरत रहेगी जीवन में। चंद्र का मतलब लोग हो गए, माँ हो गई, स्त्रियाँ हो गई, अधिकतर बाहरी दुनिया लोग हो गए। मंगल का तात्पर्य ब्लड रिलेशन हो गया आपका, किसी भी तरह के डिस्प्यूट्स वगैरह इन सारी चीज़ों में नहीं फंसना है। और बुध का तात्पर्य व्यापार हो गया, यानी लोगों को जोड़ना, कम्युनिकेट ज़्यादा करना, कन्विंस करना, मार्केट करना, ये सारी चीज़ें आपके जीवन में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस देने वाली है। लोअर जोन भी आपके पाम में डेवलप ज़्यादा है, जो आपके अंदर इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन बहुत देने वाला है। जब भी जीवन में कोई दुखद घटना होगी या चुनौतियाँ आएंगी, आपका ये जोन है ये आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत देगा कि बिल्कुल इस चुनौती का सामना भी डट करके करेंगे और यहाँ से निकल के और बड़ी उपलब्धि की तरफ जाएंगे। तो ये कॉम्बिनेशन भी व्यक्ति को जीवन भर समृद्धि तरक्की देता है, चाहे सकारात्मक परिस्थिति हो या नकारात्मक।
अभी हम बात करेंगे उन सभी चीज़ों के बारे में जिसके बारे में शुरुआत में बताया गया था कि वह सभी चिन्ह या रेखाएं जो आपके जीवन को सकारात्मक या नकारात्मक रूपांतरित कर रही है। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे आपके प्रोग्रेस लाइन के ऊपर में, ये होती है प्रोग्रेस लाइन। ये नॉर्मली बहुत अच्छी मानी जाती है क्योंकि ये रेखा अपने मेहनत कर्म से समृद्धि बहुत दिलाती है, सेल्फ मेड लक होता है ये। पर इसमें कॉम्बिनेशन ये हुआ कि ये मंगल से शुक्र से कनेक्ट होकर के लाइफ लाइन को काट के आगे बढ़ी। जब इस तरीके का कॉम्बिनेशन आता है तो किसी अपने को खोना पड़ता है या कोई दूसरा अपना जीवन में जुड़ता है, उनके सहयोग से फिर भाग्योदय होता है। और ये जीवन में आपका समय जो रहा है ये करेक्ट 34 और 35 का एज रहा है जिसमें ये इवेंट आपकी लाइफ में हुआ है। अब इसी समय पर आप और बारीकी से देखेंगे यहाँ पर तो एक राहु की रेखा यहाँ से निकल के एकदम सीधे आपकी गई हुई है, जो इस बात को प्रेरित करती है क्योंकि इसने लक लाइन को काटा है तो फाइनेंशियल लॉस और माइंड लाइन को टच किया है तो मेंटल प्रेशर। ये यहाँ पर आपको 34 और 5 के मिड में दे, दे रहा है, जिसके कारण फैमिली को लेकर के, आपके कामकाज को लेकर के और लोन डेप्ट वगैरह को लेकर के भी यह स्ट्रगल दिखा रहा है। अब इन सब के बीच में अच्छी बात यह हो गई कि सहयोगी या देवदूत रेखा आपके हथेली में हमेशा से मजबूत रही, जिसके कारण दृश्य अदृश्य शक्ति के अतिरिक्त पितृ पूर्वजों के आशीर्वाद से ऐसे न जाने कितने बाधाएं आपके जीवन से खत्म हुआ है। लेकिन तीसरा मेन इंसिडेंट ये है कि इसी पीरियड यानी 35 के ही जस्ट बाद में आपकी माइंड लाइन पूरी डिक्लाइन हो गई है। जब माइंड लाइन डिक्लाइन होती है तो इस कंडीशन में ये कॉम्बिनेशन अधिकतर मामलों में बहुत ज़्यादा सोचने विचारने वाला व्यक्तित्व देता है, जैसे बहुत ज़्यादा डीप थिंकर बनाना, एनालिटिकल ऑब्जर्वेटिव बन, व्यक्ति को बनाने लगना, हर बात की गहराई में जाना, जड़ तक जाना, खुद की सोच में ज़्यादा देखने को मिलना, ये काल्पनिकता में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाना। तो जो जातक रिसर्च में होते हैं या किसी तरह के खोज में होते हैं या कोई इन्वेंशंस करते हैं, साइंटिस्ट भी होते हैं या कोई बहुत ज़्यादा क्रिएटिव इंसान भी होते हैं, तो भी इस तरह की माइंड लाइन होती है। ये माइंड लाइन अच्छी तब मानी जाती है जब किसी विषय को लेकर के अपनी सभी गतिविधियों को सुधारा जाए या अपनी योग्यताओं को बढ़ाया जाए, तब ये माइंड लाइन बहुत हेल्प करती है व्यक्ति को तमाम तरह के skills, specialisation, knowledge, talent gain करने में। लेकिन अगर इसी माइंड लाइन में हमने ओवर थिंक कर लिया, नेगेटिव थिंक कर लिया, पुरानी बातों में पड़े रह गए, छोटी-छोटी बातों पर ज़्यादा गहराई से या सीरियसली चीज़ों को लेने लग गए, तो ये माइंड लाइन उल्टा प्रभाव देने लगती है, जैसे mental tension, pressure, anxiety, depression और बहुत ज़्यादा मानसिक बोझ। और ये सारी चीज़ें इस बात को निर्णय करने में मदद करती है कि ये सभी चेंजेस सकारात्मक है कि नकारात्मक है। तो यहाँ पर इसको आपको सकारात्मक करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये सभी चिन्ह नकारात्मक नहीं है, क्योंकि अंततः नेगेटिव होने के बावजूद भी इस रेखा ने प्रोग्रेस लाइन क्यों बर यानी प्रोग्रेस लाइन में ये क्यों यहाँ पर बदला, क्योंकि ये दर्शा रहा है कि जीवन में जो ऊर्जा आपके पास से गई है वो आपको और ज़्यादा प्रेरित, और ज़्यादा शुभ, और ज़्यादा आगे बढ़ने के लिए अवसर दे करके गई है। दूसरा, सेल्फ मेड लक लाइन आपके हथेली में मौजूद है, माइंड लाइन से सक्सेस लाइन निकल रही है। तो इस तरह की जब लक लाइन्स होती है जिसमें सभी लक लाइन सेल्फ मेड हो, तो आप जैसे जातक सिर्फ अपने मेहनत, कर्म और प्रयत्न प्रयास से सफल होते हैं। कुछ भी जीवन में पका पकाया नहीं मिलता, सब अपने दम से अर्जित करना पड़ता है, जो अभी सूर्य के फिंगर पे भी आपको बतलाया गया। जीवन रेखा से निकली रेखा इस बात को प्रेरित करती है कि ऐसे जातक बहुत छोटे स्तर से ऊपर उठते हैं, इसीलिए ये डाउन टू अर्थ व्यक्तित्व देता है जिसमें छोटी-छोटी चीज़ों की भी कद्र होती है। मस्तिष्क रेखा से निकली रेखा यानी आपके निर्णय में कोई आपका सहयोगी नहीं बनेगा, सहयोग नहीं दे पाएगा। आपका निर्णय में आप खुद ब खुद सहयोगी अपने होंगे और फिर जाकर के अपने निर्णय योजनाओं से सफलता को दूसरों को दर्शाएंगे। तो इसीलिए आपको किसी से पूछ के किसी के अनुसार चलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने अनुसार चलिए, अपने अनुसार निर्णय लीजिए, परिवर्तन करिए, अपना उद्धार करिए। यही आपके मस्तिष्क को मजबूती देगा और जो निर्णय योजना बनाएंगे सब में सफलता मिलेगा। और तीसरा, मंगल या शुक्र से निकली हुई भाग्य रेखा अपने पार्टनर या फैमिली मेंबर्स के द्वारा भी लक देती है। तो इस कारण से यह यहाँ दर्शा रहा है कि अब आपके जीवन में और नए लोगों के द्वारा सहयोग जीवन में जोड़ना शुरू हो जाएगा। तो ये सब कॉम्बिनेशन बहुत पॉजिटिव है, हमें इसे और पॉजिटिव करना है। तो नेगेटिविटी से दूर रहना, जिसके बारे में भी आपको बतलाया जाएगा। तो यहाँ पर हम बात करेंगे गुरु के क्षेत्र के विषय में। तो जो आड़ी रेखा यहाँ मौजूद होती है, यह व्यक्ति को बहुत ज़्यादा धार्मिक, दयालु और सभी तरह के धर्म ग्रंथ या विद्याओं को मानने वाला बनाती है। इसीलिए रहस्य विद्याओं में ये रुचि विश्वास देता है। और आप जैसे जातक जीवन में जब भी धार्मिक यात्रा करते हैं, खासकर पहाड़ों की यात्रा, क्योंकि वो गुरु ग्रह को रिप्रेजेंट करता है आकाश तत्व होने के कारण, तो सभी तरह की इच्छा मनोकामना सिद्ध व पूर्ण होना शुरू हो जाती है। बच्चे लायक, सफल, संस्कारी निश्चित रूप से निकलते हैं। पितृ पूर्वजों की कृपा प्राप्त होती है। सामाजिक स्तर पे भी कोई भी काम अगर करते हैं तो सम्मान या पद बहुत जल्दी बढ़ जाता है और एक से ज़्यादा माध्यम से धनार्जन की योग को ये मजबूत करता है। क्योंकि यह क्षेत्र ज्ञान का है तो अपने ज्ञान का उपयोग अलग-अलग तरह से करने के कारण लाभ यह देता है। और इन्हीं सब चिन्हों के अतिरिक्त जब स्क्वायर जैसे साइन प्रोमिनेंटली डेवलप हो जाए, जैसे यहाँ एक दिखेगा, एक इधर भी आपको दिख जाएगा और बाकी अब छोटे-छोटे और बन रहे हैं आपके हथेली में, तो ये प्रोटेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं कि अब आपके फैमिली या मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा मेजर स्ट्रगल स्ट्रेस नहीं रहेगा, किसी तरह के रिसोर्सेज या सुख सुविधा जैसी चीज़ों की कमी नहीं रहेगी। प्रॉपर्टी एंड prosperity लाइफ में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और ये सिक्योरिटी हर तौर तरीके से देता है, जिसके कारण health, family, career, finance, resources, ये कोई भी इश्यूज लाइफ में नहीं होता। और आप जैसे जातक बहुत अच्छे टीचर भी होते हैं, दूसरों को गाइडेंस, सजेशन, एडवाइजेस बहुत अच्छे से दे सकने में सक्षम होते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल सभी चीज़ों का एक्सपीरियंस लाइफ में कर जाते हैं। ये जुपिटर बहुत अच्छा है, जितना ज़्यादा आप दयालु, धार्मिक और आध्यात्मिक रहेंगे तो उतना ज़्यादा पुण्य, लाभ और जीवन में उन्नति ये आपको देता चला जाएगा। शनि की स्थिति में हम देखेंगे तो बहुत सारी छोटी-छोटी रेखाएं आपको दिखेगी, उसमें वी सिंबल का साइन भी डेवलप हुआ है और, और भी छोटी-छोटी रेखाएं इधर आ रही हैं। ये सबको अपॉर्चुनिटी लाइन कहते हैं। ये ओल्ड एज अच्छा देता है जिसमें अनेक माध्यम होते हैं पैसा कमाने के, किसी तरह के काम की या पैसों की कोई भी कमी जीवन में नहीं होती। और बायफोर्क का साइन जब होता है तो अधिक खर्च देता है लेकिन अधिक आय भी देता है। इसके बाद में आपकी जो छोटी-मोटी आड़ी रेखाएं हैं ये मूड स्विंग का प्रॉब्लम देती है, जिसमें बार-बार भावनाओं में, योजनाओं में, अपनी एक तरीके से फीलिंग्स में खासकर यह लगातार परिवर्तन देता है। जैसे कभी आपको बहुत ज़्यादा सीरियस बनाएगा, बहुत कभी प्रैक्टिकल, कभी इमोशनल, तो कभी एग्रेसिव। इसलिए इस कंडीशन में इमोशनल बेस्ड डिसीजन नहीं लेना चाहिए और लाइफ में हर तरह के काम में एक बार तो रुकावट, अड़चन या देरी आती है, क्योंकि इस तरीके के शनि बहुत ज़्यादा परफेक्शन चाहते हैं हर तरह के काम में। तो इसीलिए टाल मटोल वाला काम हुआ या बेईमानी वाला काम हुआ या शॉर्ट यानी दस स्टेप के काम को दो स्टेप में कर दिया, यानी शॉर्टकट अपना लिया, उन सभी कामों में ये आपको और ज़्यादा विफलता व देरी देंगे। तो जितना हो सके ईमानदारी अपने आप से रखनी चाहिए हर विषय को लेकर के, और लॉन्ग टर्म गेन्स पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए ताकि इसके दुष्प्रभाव ना आए। अपने से छोटे तबके के लोगों को, मजदूर किस्म के लोगों को, गरीबों को बहुत ज़्यादा सहायता देना या प्यार देना चाहिए, खासकर नौकरों को। तो वो चीज़ भी आपके जीवन में भाग्य, धन, कर्म जैसी चीज़ों को बढ़ाएगा। लेकिन अंततः इधर रेखाएं सब बहुत अच्छी हो रही हैं और अनदर पाम्पिक में दिखा है कि स्क्वायर का साइन भी है शनि के क्षेत्र पर, तो तमाम तरह के दुर्घटना, घटना, मेजर जो एक्सीडेंट्स होते हैं उन सभी से ये कॉम्बिनेशन बचाता है व्यक्ति को। इसके बाद में आपके शनि का क्षेत्र उभरा हुआ अच्छा है, तो ऑब्वियसली ये कॉम्बिनेशन मटेरियलिज्म से ध्यान हटाकर आध्यात्मिकता की तरफ आपको आगे चल के ले जाने वाला है। सूर्य का क्षेत्र भी आपका विकसित अच्छा है, जिसके कारण कॉन्फिडेंस जैसी चीज़ में कोई कमी नहीं है। अपने खुद को लेकर के आप बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास में हैं, आत्मबल अच्छा है आपका। सूर्य पे जब नीचे की तरफ बायफोर्क होता है तो हमेशा ये करियर के रिगार्डिंग कन्फ्यूज़न देता है कि किस काम को प्राथमिकता दी जाए, इसलिए एक समय पर एक से ज़्यादा प्रयत्न प्रयास कार्य करते हुए पाए जाते हैं। वहीं जब ऊपर की तरफ भी सिंबल का साइन बन जाए तो ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है, क्योंकि अब आप जीवन में अच्छे से सभी काम को संभाल सकेंगे, मल्टीपल टास्क, जॉब या किसी तरह के काम के द्वारा पैसा कमा सकेंगे और आपके हाथ के नीचे काम करने वाले लोग बढ़ेंगे। तो ये सब कुछ पॉजिटिविटी आपको अप्रोक्स फिफ्टी के बाद में देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर एक से अत्यधिक सूर्य रेखा जब होती है तो एक से ज़्यादा चीज़ों में interest, talent, skills, knowledge build ये करवाती है। लेकिन ये सूर्य रेखा नाम, सम्मान, सफलता सब देरी से देता है, क्योंकि बहुत बाद में समझ में आता है कि अब कहाँ सही जगह ध्यान देना है, किस तरीके से सही परिणाम निकालना है। एक बात बहुत अच्छी दिखी इस सूर्य पे कि आप जीवन में जहाँ भी गए हैं आपने नाम तो अच्छा कमाया है, भले ही किसी भी तौर तरीके से आपके शत्रु भले ही बने हो, लेकिन ये सूर्य जब इस तरीके का है कि आप जब भी किसी के सामने खड़े हो जाएं या आपके सामने कोई आ जाए तो सबकी बोलती बंद ये करेगा या सम्मान दिलवाएगा सामने में। तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा दिखाई दिया और ये कॉम्बिनेशन अगर और अच्छा हो जाए, ये अच्छा तब होगा जब हम कंसिस्टेंसी में काम करेंगे, डिसिप्लिन रूल्स रेगुलेशन फॉलो करेंगे, लॉन्ग टर्म विजन गोल के ऊपर ज़्यादा कंसर्न करेंगे, तो यहाँ पॉजिटिव साइन बनना शुरू होगा जो आपके वेल्थ को, प्रॉस्पेरिटी को, पावर एंड पोजीशन जैसी चीज़ों को बढ़ाएगा। इसके बाद में एक बहुत छोटी सी रेखा यहाँ पर बुध की तरफ झुकी है। अगर ये रेखा थोड़ी और मजबूत हो जाए तो यहाँ पर आपके जितने कॉन्टैक्ट रिलेशन है सब आपके बहुत ज़्यादा काम आने शुरू हो जाएंगे। और बुध के क्षेत्र पर मल्टीपल लाइंस होना वैसे भी मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व को बढ़ाना शुरू करता है। तो जितना हो सके आप आगे से लेकर लोगों से कम्युनिकेट करें। मार्केट में जो है आप तो मार्केट अपना फैलाने के लिए सभी तरह के लोगों से मेल मिलाप बढ़ाइए। अपनी व्यापार रोजगार जैसी चीज़ों को मजबूत करने के लिए लोगों को जोड़ना या लोगों से जोड़ना ज़रूरी है। फिर जाकर के आप सबको attract कर पाएंगे, कन्विंस कर पाएंगे, मैनिपुलेट कर पाएंगे और वो सब कुछ आपका इन्वेस्टमेंट पर्पस ही रहेगा एक तरीके से, जिसके बाद में आपको बहुत ज़्यादा लाभ हर तौर तरीके से देखने को मिलेगा। इस तरीके का बुध बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट भी देने लगता है ट्रेडिंग में। बिल्कुल आप जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए कब जाना है ये हम लाइफ लाइन पे जज करेंगे। अदरवाइज इस तरीके का मरकरी बहुत अच्छा होता है इन्फॉर्मेशन गेन करने के लिए, बिजनेस इंडिपेंडेंट वर्क करने के लिए और लोगों के द्वारा काम करवाने के लिए। जब भी दो यूनियन लाइन होती है तो first one union line decline होने के कारण पार्टनर स्टार्टिंग में डोमिनेटिंग होते हैं और सेकंड वन यूनियन लाइन हम देखेंगे तो उधर हल्का सा बाइफोर्क है जो पहले डिटैचमेंट देन अटैचमेंट को रिप्रेजेंट करवाता है। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति गुड सेंस ऑफ ह्यूमर या फ्लर्टी रोमांटिक नेचर देता है, तो लंबे समय तक दुखी नहीं रहते। कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढना दूसरों की खुशी में शामिल होने जैसी प्रवृत्ति को ये बढ़ावा देता है। और अभी हम आते हैं अनदर पाम पिक पे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी हार्ट लाइन डबल लाइन के फॉर्मेशन में चल रही है। बहुत सारे जब कोई व्यक्ति अपने बातों को, इमोशन, फीलिंग को दबाने शुरू करते हैं और उस कारण से mood swing, emotional trouble, emotional hurt होने जैसे योग बनते हैं, तो ये डबल लाइन का फॉर्मेशन आ जाता है। इसलिए अपने अंतर आत्मा या मन की बातों को बाहर निकाल देना चाहिए, भावनाओं को खासकर, या लिख देना चाहिए। तो इसकी स्थिति जितनी अच्छी होती जाएगी आपका हृदय उतना ज़्यादा शांत, स्थिर, मजबूत होता जाएगा और रिश्ते नातों को तो ये अच्छा करेगा, लेकिन आपको सबसे पहले खुशियाँ, आनंद जीवन में देगा। आपके अंदर बहुत ज़्यादा सीरियसनेस जो आई है वो अप्रोक्सीमेटली 37 और 38 के एज में आई है।
क्योंकि जब भी माइंड और हार्ट लाइन का ऐसे कनेक्शन होता है तो ये व्यक्ति को गंभीर बनाना शुरू करती है। और इसके बाद में यहाँ पर आपका एक शाखा शनि पर रुका हुआ है जो money minded, career oriented, self centred बनाता है, सीक्रेटिव बनाता है इस तरीके का साइन। और एक रेखा पूरी गुरु पे गई है जो बहुत ज़्यादा इमोशनल, सेंसिटिव, लविंग, केयरिंग बनाती है। तो इसलिए जब आप जैसे ज़्यादा किसी को देने पर आते हैं, जैसे उनका काम कर देना, उन्हें सुख सुविधाएं दे देना या उनके लिए काम करना, तो वहाँ लिमिट नहीं लगा पाते कहाँ तक इनको सेवा देना है, कहाँ तक इनकी मदद करनी है, बस करते चले जाते हैं। और वही जब आपका किसी से रिश्ता टूटता है तो पीछे मुड़ के भी नहीं देखते, ये आपका शनि पर रुकी हृदय रेखा दर्शा रही है। तो ओवरऑल जब इस तरीके से बायफोर्क का साइन होता है तो इसे विष्णु सिंबल कहते हैं। इस कंडीशन में स्टार्टिंग लाइफ बहुत टफ होती है, परंतु जैसे जैसे उम्र बीतता है ग्रोथ बहुत अच्छी होते जाती है। विष्णु सहस्त्रनाम का अगर पाठ करेंगे या सुनेंगे आप, ये आपके भाग्य में चार चांद लगा देगा। शनि पे जो बात की गई थी वो स्क्वायर की, वो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये बना हुआ है, यही प्रोटेक्शन हर विषय को लेकर के देते हैं। विद्या रेखा है हथेली में, इसलिए सर्विसेज या कंसल्टेशन या बिजनेस करना फ्रूटफुल रहेगा। त्रिशूल जैसा साइन या स्क्वायर जैसा साइन और बन जाता है तो ये बहुत ज़्यादा आपकी अर्निंग कैपेबिलिटी या इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने वाला है। अब देखिए लाइफ लाइन और माइंड लाइन, प्योरली आइलैंड के कॉम्बिनेशंस अवेलेबल हैं और ये कॉम्बिनेशन कोई ग्रोथ सक्सेस नहीं देता है शुरुआती जीवन में। मतलब आपका बचपन, टीन एज बहुत ज़्यादा ट्रोमा में निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, एजुकेशन वाइज भी और हेल्थ या फैमिली वाइज भी। कोई ग्रोथ इंडिपेंडेंसी नहीं होती, एक मेंटल प्रेशर, नेगेटिव मेमोरीज ज़्यादा रहती है। इन्हीं सब के दौरान में जब व्यक्ति की हथेली में प्रोग्रेस लाइन ऐसी आ जाती है तो वो सब घटना इतनी ज़्यादा बड़ी होने लगती है कि व्यक्ति को मजबूत करने लगती है अंदर से, और तब जाके महत्वाकांक्षी आप जैसे जातक होने शुरू होते हैं और अपने दम से कार्य करने वाले, निर्णय लेने वाले या रिस्क लेने वालों में से देखने को मिलते हैं। ये बहुत अच्छी बात देखी यहाँ पर। और फाइनली 22 के बाद से आपकी जो माइंड लाइन एकदम इंडिपेंडेंट हुई लाइफ लाइन से, तब जाकर के आपकी स्थिति में भयंकर सुधार आना शुरू हुआ, आपके निर्णय, योजना, धनार्जन सब कुछ अच्छा होना शुरू हुआ। अब ये रेखा एकाएक जो डिक्लाइन हुई है, इस कंडीशन में दो तीन बातों का ध्यान रखिएगा। फिजिकल एक्टिविटी को बढ़ाइएगा ताकि आप जो है खाली बैठ ना सकें, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन आपको आलस्य में ले जा सकता है, नहीं तो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग दे सकता है। अपने क्रिएटिविटी, आर्ट, पैशन, हॉबी को फॉलो करें, नहीं तो कोई भी टैलेंट पर वर्क करें, परंतु अपने आप को व्यस्त रखें। इस कंडीशन में किताबें पढ़ना, राइटिंग हैबिट रखना या गार्डनिंग करना, ये सब कुछ मेंटल थॉट को बहुत अच्छा करता है। ये सब रेमेडियल मेजर्स होते हैं जो माइंड लाइन की कंडीशन को बहुत अच्छा करते हैं। ये प्रोडक्टिव माइंड लाइन जनरेट करते हैं। और किसी भी क्षेत्र में आप जैसे जातक बहुत डीप जाने वाले हैं और उसके कारण बहुत बड़ा मार्केट स्टेबल कर सकेंगे। अगर आप बिजनेस में बहुत ज़्यादा डीप में चल गए, एक एक रुपए का भी अगर हिसाब किताब और एक एक रुपए से भी सौ रुपये बनाना सीख लिया, ये माइंड लाइन सीख सकती है प्योरली।
इतना समय, इतना गहराई में जाने की क्षमता इस माइंड लाइन की है। तो ये ध्यान रखिएगा कि अब आप जिस क्षेत्र में जाएंगे उस क्षेत्र में बहुत ऊपर तक उठने वाले हैं। तो हमें सिर्फ नकारात्मकता में नहीं जाना, बाकी हम किसी भी क्षेत्र में जाएं ये माइंड लाइन आपको राजा बना सकती है। इसीलिए इस कंडीशन में अपने आर्ट, पैशन, हॉबी, इंटरेस्ट को फॉलो करना या बिजनेस के रिगार्डिंग एकदम डीप जाना आपके लिए फ्रूटफुल साबित होगा। इसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे कि सूर्य की रेखा आपकी डेवलप हो रही है। बायफोर्क का कंडीशन इधर एक आ रहा है, एक इधर आ रहा है। ये चिन्ह अगर और मजबूत होती है तो multi source of earning, multiple source of earning, multi talented, multiple skill और मल्टी मिलियनर भी आपको बना सकती है इनोवेटिव आइडियाज़ के द्वारा। अब इन सब रेखाओं के अतिरिक्त ग्रेट रेक्टेंगल का कॉम्बिनेशन आ गया, तो ये कॉम्बिनेशन आपको ओवरऑल मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ देने वाला है और ये सब कुछ आपके जीवन में आने वाले तीन साल के अतिरिक्त में देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी और भी दूसरी अन्य रेखाएं हैं जो और मजबूत होगी। तो अगर सूर्य रेखा यहाँ मजबूत हो गई तो इधर भी ट्रायंगल स्क्वायर जैसा कॉम्बिनेशन एक्सट्रीम सक्सेस, वेल्थ और प्रॉपर्टी और कार्य क्षेत्र को लेकर के मेनली देने वाला है। माइंड लाइन थोड़ी थोड़ी बिखर के चली तो हमेशा मेंटल प्रेशर रहा, लेकिन स्टार्टिंग लाइफ ने आपको इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया कि फिर आपने ज़्यादा मेंटल प्रेशर वगैरह लेना बंद कर दिया। जीवन में जिम्मेदारी आपके एकाएक सत्ताईस अट्ठाईस में, फिर उसके बाद तकरीबन छत्तीस में बढ़ी है एकदम से मानसिक रूप से। और इसके बाद में आपको हेल्थ के रिगार्डिंग जो इशू या डाइजेशन के रिगार्डिंग मेनली इशू थर्टी टू से लेकर थर्टी एट के मिड में फेस करना पड़ा है। इसके बाद आपकी लाइफ लाइन की condition middle of the palm आई है और बायफोर्क जैसे साइन ट्रैवलिंग्स को और मल्टीपल स्टेट या सिटीज़ में अपने खुद के घर को रिप्रेजेंट करवा रही है। शुक्र के द्वारा रेखाएं जुड़ रही हैं जिसके कारण फैमिली के प्रति डेडिकेशन या फैमिली को लेकर के समर्पण या सुख सुविधाएं आपके जीवन में आप बढ़ाने वाले हैं। और यहाँ सेल्फ मेड लक लाइन आपकी एक और दो बहुत अच्छी खासी निकली हुई है, जो इस बात को इंडिकेट करती है कि आपने लाइफ में बहुत जल्दी इनिशिएशन लेकर के ट्वेंटी फाइव सिक्स के एज तक स्टेबिलिटी पाना अर्निंग के हिसाब से शुरू किया। और लाइफ लाइन के हिसाब से ये दर्शाता है कि उम्र साठ तक आते आते जीवन में सब इच्छा मनोकामना आपकी पूर्ण हो जाने वाली है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो एक आपको यहाँ दिखेगा जो आपने ही मेंशन करवाया कि फिश साइन जैसा कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपके आ रहा है। ये देखिए इधर पे स्क्वायर फिश जैसा साइन ऑब्वियसली बहुत दफ़ा बनता है, लेकिन ये इस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपको जो सर्वाधिक जीवन में लाभ है यह आपके पितृ पूर्वजों के आशीर्वाद से है। पितृ पूर्वजों के आशीर्वाद से होता यह है कि इंसान ऐसे हो जाते हैं जो किसी कुल में या घर में पैदा हो रहे हैं जहाँ कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, और वो पैदा होकर के सारे रूल्स रेगुलेशन सर्कमस्टांसेस को अच्छा कर रहे हैं, सारी व्यवस्थाओं को अच्छा करने में लगे हुए हैं, और वहाँ से जो आने वाली जनरेशन है उन्हें बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। तो ये पितृ पूर्वजों के आशीर्वाद से इंडिकेट होता है और आप पितृ ही हैं अपने फैमिली के, ये इस बात को दर्शा रहा है। सेकेंड थिंग, मंगल खासकर रिप्रेजेंट करते हैं भूमि को, और पाम में इस तरीके का कॉम्बिनेशन, क्योंकि हमने माइंड और हार्ट लाइन के बीच में भी स्क्वायर साइन देखा, तो ये कॉम्बिनेशन प्रॉपर्टीज़ के माध्यम से बहुत लाभ देता है, बहुत अथा ज़मीन ले सकने में या ज़मीन का सदुपयोग कर पाने में सक्षम होते। तो आपको ज़मीन से जुड़े कार्य के द्वारा अत्यंत सफलता है। अब आप चाहे प्रॉपर्टी ब्रोकर बने या बिल्डर बने या कंस्ट्रक्शन में कोई काम करना शुरू कर दें या खेती से रिलेटेड वर्क करें या करवाएं, ये सभी कुछ से आपका जो है लाभ लिखा हुआ है, यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा तरक्की मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर आपकी जो मंगल की रेखा वो इतनी मजबूत स्थिति में चली है शुरुआत से ही कि आप जीवन में जब जब कष्ट दुविधा में पड़े हैं तो अपने तो छोड़ दीजिए, अननोन लोगों ने आकर के आपको हेल्प किया है, निकाला है किसी भी माध्यम से। तो ये मंगल की भयंकर खासियत होती है। दूसरा, इसमें मंगल की रेखा ब्रेक भी हुई बीच में, जो पार्टनर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम इशू को दर्शाती है, लेकिन उसके बाद फिर मंगल की रेखा फिर से जागृत हो गई। तो ये इस बात को दर्शा रहा है कि सपोर्ट सिस्टम लाइफ में कभी आपके ख़त्म नहीं होने वाला है। और हनुमान जी की भी आराधना करना आपके लिए शुभ फलकारी अत्यंत रहने वाला, अपनी ऊर्जाओं का बहुत सा अच्छा उपयोग सदुपयोग आप कर सकेंगे। शुक्र का क्षेत्र विकसित अच्छा है तो ये आपको लग्जरीज कंफर्ट अच्छी देने वाला है। सीधे खड़ी रेखा अपने को चाहने वाले लोगों को बढ़ा देता है, प्लेजर फुलफिलमेंट को बढ़ाता है। और मणिबंध जब अधिक रेखाओं में देखने को मिले, जैसे चार है यहाँ पर, तो इस कंडीशन में निश्चित रूप से जो बेबी बॉय होते हैं वो बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी जीवन में उठाते, बहुत सफल होते हैं और आप जैसे जातक भी किसी तरह की जिम्मेदारी से जीवन में नहीं भागते हैं। ये सब कॉम्बिनेशन अच्छा है। बायफोर जैसा साइन या फिश जैसा साइन केतु पे बनना सडन गेन प्रोग्रेस और मोक्ष मुक्ति के योगों को निर्मित कर रहा है। और यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर कि यहाँ चंद्र पर आड़ी रेखाएं हैं मौजूद, लेकिन अभी यहाँ चिन्ह पॉजिटिव बन सकते हैं। तब जाकर आपका अंदरूनी मन जब अच्छा होगा तो बाहरी जीवन बहुत अच्छा होना शुरू हो जाएगा। आड़ी रेखाएं में किसी भी तरह की लत लगने से बचने का जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इधर से सूर्य की रेखा बहुत अच्छी निकल गई है, थोड़ी और मरकरी लाइन अगर स्ट्रांग होगी तो पैसा सही ढंग से रुक पाएगा, सदुपयोग हो पाएगा आपके जीवन में। अब राइट हैंड के कंपैरिजन में लेफ्ट हैंड देखेंगे बहुत सारी रेखाओं से ग्रसित है। तो पहले बचपन में यानी आपके अंदर बहुत ज़्यादा चिंताएं हुआ करती थी, आवेश में आते थे, बहुत ज़्यादा चीज़ें लेकर के चलते थे, जिसके कारण फोकस की बहुत ज़्यादा कमी थी। पर राइट हैंड बहुत अच्छी कंडीशन में हो गया, तो इस कारण से अब आपका कंसंट्रेशन, फोकस सब कुछ बहुत अच्छा होता जा रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो माइंड लाइन में बायफोर का कॉम्बिनेशन चतुर, चालाक या दुनिया के हिसाब से अच्छा ज्ञान देना शुरू करता है। मंगल की रेखा के कारण लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य निर्मित कर ही रहा है। और सूर्य के क्षेत्र पर आपके ट्रायंगल के साइन के साथ में स्टार का साइन भी है, जो कि लाइफ में बहुत बड़े लेवल तक व्यक्ति को लेकर के जाता है कि आने वाली जनरेशन को बहुत अच्छा सहायता मिल सके, खासकर वेल्थ प्रॉपर्टी के द्वारा।
और बहुत अच्छा मुकाम ऐसा हासिल करते हैं जिसमें बच्चों को या आने वाली जनरेशन को ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता। यानी आप आने वाली जनरेशन को और पीछे छूट गई जनरेशन दोनों का काम कर रहे हैं एक साथ। ये आपके भाग्य में ही लिखा हुआ है कि आपको दोनों को सर्व करना है, तो इसीलिए इसने आपको जीवन में बहुत संघर्ष करवाया है, लेकिन वो संघर्ष का शुभ फल अब आपको, परिवार को, पितृ पूर्वजों को, सबको मिलता अच्छा दिखाई दे रहा है। इसीलिए आप जितना ज़्यादा धार्मिक यात्रा करेंगे, रिस्क लेते जाएंगे, कंफर्ट के बाहर रहेंगे, कभी जीवन में आपको दुख, पीड़ा, अवसाद जैसी स्थिति नहीं आएगी। ये इतना मजबूत कॉम्बिनेशन आपके पाम में शो हुआ है। आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो जरूर पूछें। तब तक अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।